नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तू पस्तित हूं दोस्तों आप सभी की सिवा में कुछ एक महतो पून जानकारियों को ले करके दोस्तों जिहां दोस्तों हम आप सभी से बात कर रहे हैं आज कल कुछ एक और शधियों के बारे में दोस्तों जिहां दोस्तों आज हम बात करेंमे लॉग के बारे में। लॉग का धार्मिक दिरिश्टी से बहुत ही महत्व है दोस्तों क्योंकि किसी भी पूजा अनुष्ठान में लॉग का जोडा अरपित किया जाता है दोस्तों। लौंग को घी के साथ मिलाकर पूजा करते हैं दोस्तों। लौंग को सुगंधित होने के कारण सभी इस्त्री पुरुष पसंद नहीं करते हैं। लौंग से बहुत से प्राकृतिक और शधियां बनती हैं दोस्तों। आए हम जानते हैं आज उनके बारे में। लौंग को पानी के साथ पीश कर सहद में मिलाकर चाटने से खसरे के रोग में बहुत हीं लाब होता हैं दोस्तों। नमबर टू, लॉंग और हरड को पानी में खूब देर तक उबाल कर क्वात यानि की काड़ा बना कर थोड़ा सा सिंधा नमक मिला कर पीने से अजिर्ण में बहुत ही फायदा होता है दोस्तों नमबर टू, लॉंग को पानी के साथ पीस कर सिर और कनपटियों पर लेप करने से स्नाइविक यानि के मस्तक शूल खत्म होता है दोस्तों बस वरेल में लंबे सफ़र के समय अगर आपको मिचली या उल्टी होने लगे तो एक लॉंग मुह में रख करके बैठ जाए दोस्तों, मिचली आने बंद हो जाएगी नम्बर फोर, लॉंग को 200 ग्राम पानी में देर तक उबाले, 50 ग्राम पानी बाकी रह जाने पर उसे च्छान कर पीने से वायू विकार और पीट दर्द शान्त हो जाता है दोस्तों नमबर फाइव लॉंग के तेल की सिर पर मालिश करने से सिरदर्द खतम हो जाता है दोस्तों नमबर सिक्स लॉंग और हल्दी को पीस कर लगाने से नासूर में बहुत फायदा होता है नमबर सेविन लॉंग को जल में उबाल कर चान कर थोड़ा थोड़ा पानी पिलाने से हैजे की विक्रिती में उल्टी का प्रकोप शान्त होता है मुत्र अधिक निश्कासित होता है दोस्तों 8. लौंग को आग पर भून कर कुट पीश कर चुन बना कर मधु मिला कर चाटने से कुकुर्क खांसी यानि की काली खांसी में बहुत हीं लाब होता है दोस्तों 9. शरीर की किसी भी भाग पर शोध होने पर लौंग का तेल मलने से भी चमतकारिक लाब होता है नमबर टेन लॉंग को मुह में रखकर उसका रश चूसने से खासी खत्म होती है जब तक मुह में लॉंग रहती है तब तक खासी बंद रहती है दोस्तों नमबर इलेविन लॉंग को मुह में रखकर चूसने से मुह और स्वास की बदभू दूर हो जाती है नमबर ट्वेल्व लॉंग के तेल की कुछ बुंदे किसी स्वक्च कपड़े के टुकड़े पर टपका कर उस कपड़े को बार बार सूंगने से प्रतिर्शय यानि कि जुक फाम की समस्या ठीक हो जाती है साथी नाक भी बंद नहीं होता है और नाक अगर बंध हो तो खुल जाती है दोस्तों नमबर थर्टिन लॉंग को पानी के साथ पीसकर सो ग्राम पानी में मिलाकर छान कर मिस्री मिलाकर पीने से रिदय के जलन विक्रिती दूर होती है पेट मे जलन होना बंद हो जाता है दोस्तों नमबर 14 वात विकार वा संधिर शूल यानि कि जोनों के दर्द में लॉंग का तेल मलने से पीड़ा खत्म होती है दोस्तों नमबर 15 लॉंग को पानी के साथ पीस कर हलके गर्म पानी में मिला कर पीने से जीमिच लाना बंद हो जाता है और ज्यादा प्यास लगना भी बंद हो जाते है दोस्तों नमबर 16 लॉंग के तेल की एक दो बुंदें बताशे पर डाल कर खाने से हैजे की विक्रिती दूर हो जाती है नमबर 17 लॉंग को बकरी के दूध में घीस कर नेत्रों में काचल की तरह लगाने से रतोंधी रोग ठीक हो जाता है दोस्तों नमबर 18 लॉंग और चिरायता दोनों बराबर मात्रा में पाने के साथ पीस कर पिलाने से बुखार खत्म हो जाता है दोस्तों नमबर 19 एक रत्ती लॉंग को पीस कर मिश्री की चाशनी में मिलाकर चाट कर खिलाने से गर्ववती इस्तरी की उल्टियां बंद हो जाती है इंटी बायोटिक का काम करता है दोस्तों यह रक्त शोधक और किटानों नाशक होता है लॉंग में मुह आते और अमाशय में रहने वाले सुक्ष्म किटारूं वह सडन को रोकने के गुण पाये जाते हैं दोस्तों तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि एक लॉंग हमारे ल को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों